Study IQ IS, अब तयारी हुई, अफोर्डबल वो बयान देते थे, कि हम टेसला के लिए कोई अलग प्रोविजन नहीं करेंगे, अगर टेसला को आना है, यहाँ पर छूट लेनी है, तो पहले उनको अपना Factory सेट अप करना होगा, लेकिन फानली मैं आपको बता दूँ, कि भारत सरकार ने कल जो है, नई Electric Vehicle Policy जारी की है, ज इसके तहट आप समझें, कि जिन गाडियों के ऊपर 100% टैक्स लगा करता था, मतलब अगर मान लो कोई गाड़ी है, जो कि 40 लाग की है, इलेक्रिक वेहिकल, और उसको भारत में लाया जाता है, तो वो 80 लाग हो जाती थी उसकी कौश्ट, क्योंकि सरकार 100% टैक्स लगाती पॉलिसी, और इसी के बारे में हम डीटेल से समझेंगे, कि exactly है क्या यह चीज, क्या हुआ है यहाँ पर, टैसला को कैसे फायदा हो सकता है, बहुत कुछ जानने को मिलेगा, चली आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखेगा, आप में से जो भी लोग, UPSC की प Foundation Batch को जॉइन कर सकते हैं, जिसमें आपको complete preparation कराई जाती है, in fact मैं आपको बता दू, हमारा जो stock market का course है, fundamentals of stock market, जिससे आप काफी कुछ सीख सकते हो, यह skill development course है, वो आप ले पाएंगे, बस आपको हमारे website आप पर जाना है, या फिर comment section में link है, और use करना है code, अंकित live, यह code इस्तमाल करके आपको maximum discount मिल जाएगा, और इसके लावा अगर आप MCQs attempt करना चाहते हैं, तो मेरे इंस्टा पेज पर भी जा सकते हैं, वहाँ पर stories में, जितने भी MCQs हैं, उसको आप attempt कर पाएंगे, चले सुरुआत करते हैं, और सबसे पहले तो यह देखते हैं कि exactly हुआ क तो यह वाला भी जो नया electric vehicle की policy आई है, वो ministry of heavy industries के दोरा लाया गया है, ध्यान रखेगा, ताकि देश के अंदर जो electric vehicle की manufacturing है, उसको एक boost मिल सकें, जादा से जादा EV भारत के अंदर produce हों, और यहाँ पर बताया जा रहा है कि जितनी भी global companies हैं, वो इसका फाइदा उठा सकत हैं, विनफास, यह वेटनाम की कंपनी हैं, BMW, Mercedes, जो भी अपना electric vehicle भारत में लाना चाहते हैं, manufacture करना चाहते हैं, तो इसको आसानी से अवोग कर पाएंगे, अब question यह है कि यह नई policy है क्या, कैसे यहाँ पर global players को फायदा हो सकता है, दोको यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, सरकार ने यह कहा है कि जो import tax अभी तक लगा करता था, हम उसको reduce करेंगे, वो मैं आपको आगे बताऊंगा, basically यह बोला जा रहा है कि जो import tax है, वो अब सिर्फ 15% लगेगा, लेकिन यहाँ पर कुछ conditions है, सरकार ने कुछ conditions रखा है कि अगर आप electric vehicle बाहर से मंगाते हो, और भा सराउंड 4,150 रूपीज, मतलब आपको भारत में factory setup करनी होगी electric vehicle की, समझ में आ रहा है, तो यहाँ पर कम से कम 500 million dollar invest करो भारत में, और आप कम दाम पर import भी करा सकते हो, क्योंकि क्या होता है ना, जैसे मानलो अगर कोई company decide करती है, टेसला decide करती है, कि वो भारत में electric vehicle बेचना चाहती है, वो manufacturing unit खोलना चाहती है, और Elon Musk यही कहते आ रहे हैं, कि हम बनाना चाहते हैं factory, लेकिन सुरुवाती दौर में उनको यहाँ पर import duty में cut चाहिए, तो अब क्या होगा कि वो पहले commitment कर सकते हैं, कह सकते हैं कि हाँ, हम 500 million dollar या फिर 1 billion dollar, उसके उपर कोई limit नहीं है, दें, और duty जो कम हुआ है, उसका फायदा उठा लें, और कल के rate में कह दें कि हम तो investment नहीं करेंगे, तो उसका भी provision रखा है सरकार ने, वो मैं आपको आगे बताऊँगा, लेकिन I hope आपको यह समझ में आ रहा होगा, कि सरकार यह कह रही है, कि आप कम से कम इतना investment करो, और सा 25% component domestically procure करना पड़ेगा, भारत की जो local companies हैं आसपास, जो पुर्जे वगर बनाती हैं, तो बैटरी बनाती हैं, तो उनसे वो लेना पड़ेगा, 25% कम से कम, 3 साल के अंदर अंदर, फिर 5 साल होते होते आपको यह पूरा 50% करना होगा, तो ऐसा नहीं कर सकती company, कि भई उन्हो manufacturing setup भारत में लगा दिया, assembly मालो लगा दिया, assembly setup, और वो छोटे-छोटे पार्ट जो हैं, वो भारत बाहर से import करके मंगा रहे हैं, तो भारत को तो उससे ऐसा बड़ा फायदा होगा नहीं, तो यहीं सरकार कह रही है, कि यहां पर आपको कम से कम 50% तक 5 साल के अंदर अंदर, जो component है, वो local से procure करना पड़ेगा, तो जो भी electric vehicle manufacturer यह conditions पूरा करते हैं, तो उनको भारत सरकार यह कह रही है, कि आपकी जो भी गाड़ी import कराओगे, आप 35,000 डॉलर के उपर की, अब ध्यान से समझेगा, यह उन्ही electric vehicle के उपर apply होगा, जो जिनकी value 35,000 डॉलर से उपर है, औ वो मैं आपको आगे बताओगा, क्योंकि भारत में जो domestic companies हैं, वो इससे नीचे जाने में विरोध कर रही थी, खेर जो भी है मैं आपको बता दूँ कि जैसे मानलो Tesla है, उसने कह दिया कि हाँ, हम जो है investment करेंगे भारत में 5,000 करोर का, तो 5,000 करोर मतलब वो fulfill कर रहे हैं यह वाला criteria, 500,000,000 का, तो उसके बीच में, मतलब जब तक यह factory setup होगी, उसके बीच में यहाँ पर वो electric vehicle को import भी कर सकते हैं, ठीक है, टेसला import करेगी, और उनकी अगर value 35,000 डॉलर से उपर है, तो अभी तक जो import duty लगता था, वो ना लगने के बजाए, सिर्फ 15% ही import duty लगेगी, यह आपको ध्यान में रखना है, अच्छा, अब यह चीज मैंने आपको बताया ना, कि 5 साल तक यहाँ पर 50% यह पूरा करना होगा, local procurement, तो अब होगा क्या, कि यह लोग कितने साल तक import कर सकते हैं, अब टेसला यह कह सकता है, कि हम तो 10 साल तक, 20 साल तक import ही करते रहेंगे, हर साल 8,000 गाड़ी तक import करा सकती है, और 5 साल करा सकती है, मतलब 8,000 into 5, मतलब कि 5 साल में 40,000 तक गाड़ी import करा सकती है एक company, ठीक है, I hope आपको समझ में आ गया होगा, कि यहाँ पर कुछ conditions रखा है सरकार ने, और उसके आधार पर import duty में छूट दी है, ऐसा नहीं है कि बस ऐस 40,000 डॉलर के आसपास है, 40,000 डॉलर मतलब हो गया लगब 35,000 के आसपास, 35,000 की cost है करीब करीब, मैं calculate अभी किया नहीं हो exactly, लेकिन इतना आना चाहिए, 35,000 अगर उसकी cost है 40,000 डॉलर, और अभी अगर कोई electric vehicle भारत में आता है, तो उसके उपर सरकार 100% duty लगाती है, है, और इसके अलाबा भी मैं आपको बता दूँ, अगर कोई गाड़ी की cost 40,000 डॉलर से कम है, electric vehicle की, तो उसके उपर सरकार 70% tax लगाती है, और हाँ, ये चीज़ है, जो completely knockdown units होते हैं, इसका मतलब ये होता है, CKD units का मतलब होता है, जो assembly वाली चीज़े होती है, जो गाड़ देखने को मिलेगी, तो ये जो duty है, बेसिकली उसी को 15% सरकार कर रही है, I hope आप समझ गहोंगे, और साथी साथ यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूँ, कि ये जो benefit है, ऐसा नहीं है, कि जो बाहर companies इस समय है, जो भारत में जिनका presence नहीं है, उन्हीं को फायदा होगा, जो भारत में अलड़ी हैं, जैसे Mercedes, BMW, वो भी आपर investment का commitment करके, जो गाड़ी वगर को import कराना है, तो वो भी कर सकती है, तो ये सब के लिए फायदा मन्द है, जितने भी global companies हैं, अब question ये है कि कोई भी, जो मैंने आपको बताया ना, कोई भी company maximum कितना गाड़ी import कर सकती है, ये 5 स तो उस हिसाब से अगर आप देखोगे, तो अगर वो 35,000 डॉलर की कोई गाड़ी import कराती है, तो maximum वो 25,000 तक गाड़ी import कर सकते हैं, लेकिन अगर Tesla कहे कि हाँ, हम 781,000,000,000,000,000,000 इतना investment करेंगे, तब वो 5 साल में 40,000 तक गाड़ी import कर सकते हैं, मतलब depend करता है कि यहाँ प पर कोई limit नहीं है, जितना चाहे करो, अब question यहाँ पर यह भी है कि क्या Chinese company भी भारत में आ सकी, क्योंकि आपको पता है, यह काफी जादा geopolitical tensions देखने को मिलता है, जो policy लाई गई है, उसमें यह साफ-साफ लिखा गया है, all entities, regardless of their origin, can partake and seek incentives under the scheme, तो यहाँ पर यह नहीं बोल गया था, कि कोई भी अगर investment आता है, उन देशों से जो कि भारत का land border share होता है, जाहिर सी बात है, भारत का land border चाइना, बांगला देश, पाकिस्तान, बुटान, नेपाल, मैनमार और अफगानिस्तान के साथ share होता है, तो indirectly यहाँ पर यह है कि अगर चाइना की कोई company, जैसे BY थीक है, यह अगर electric vehicle company भारत में आती है, तो यहाँ पर उनको पहले permission लेना होगा, भारत सरकार से special permission, तभी वो भारत में आ सकते हैं, अब question यहाँ पर यह है कि investment का commitment कैसे ensure किया जाएगा, जो मैं आपको बोल रहा था ना, कि कोई company है, उन्होंने बोल दिया कि हम 500 million dollar investment करेंगे और उसी बीच में यह लोग क्या करते हैं कि बहुत सारा import कराने लगते हैं गाडियों को, और भारत में बेचने लगते हैं, उसे बहुत जादा मुनाफ़ा कमाते हैं, लेकिन 3 साल के बाद पता चलता है, 4 साल के बाद कि भाई उन्होंने तो कोई investment किया ही नहीं, तो फिर क् यहाँ पर सरकार ने यह साफ साफ कहा है, कि जो भी आपको tax में benefit मिल रहा है, छूट मिल रही है, पहले मालो कोई गाड़ी पर 100% tax लगता था, आप 15% हो गया, तो यह बीच का जो difference वाना, वो आपको bank guarantee के तोर पर अपने bank में दिखाना होगा, bank guarantee के तोर पर रखना होगा पै benefit सरकार अपने पास वापस ले लेगी, तो यह सारे इंतजाम यहाँ पर सरकार ने कर रखे हैं, अब question यहाँ पर यह है, कि आखिर कार यह policy सरिफ उनी गाड़ियों के उपर क्यों है, जो 35,000 डॉलर से उपर है, जो import कराया जा रहा है, ठीक है, तो इसके लिए क्या हुआ था कि अब आपको पता है, भारत में दो बड़ी कंपनी हैं समय, टाटा मोटर्स और महिंद्रा और महिंद्रा, इन्होंने अल्यडी बहुत सारा investment कर दिया, electric vehicle पर, although अभी इनको बहुत benefit नहीं हो रहा है, लेकिन अब धीरे धीरे यह profitability की तरफ बढ़ आ है, तो इनका यह कहना थ कि देखो, सरकार पहले यह सोच रही थी कि 25,000 डॉलर का हम limit लगा देंगे, 25,000 से 35,000 डॉलर, लेकिन टाटा मोटर्स और महिंद्रा और महिंद्रा को लगा, कि अगर ऐसा हो गया तो उनका पुरा market खतम हो सकता है, लोग इनकी गाड़ी ना लेकर, foreign की जो गाड़िया है, व वो यही प्लान कर रहा था, कि 25,000 डॉलर वाली जो सस्ती गाड़ियां होती है, टेसला की, सबसे सस्ती, वो भारत मार्केट में लेकर आएगा, लेकिन अब यहाँ पर क्योंकि import duty सिर्फ उन्ही गाड़ियों पर छूट मिलेगी, जो 35,000 डॉलर से उपर है, तो most probably बताया जा है, इसका detailed guidelines अगरा सब कुछ लाया जाएगा, क्योंकि आपको पता है, आज model code of conduct लग जाएगा, जो है आपका date announce हो रहा है, election announce हो रहा है, तो उसकी वज़य से में भी सरकार पहले ही just इसको तुरंत ले आई, ताकि कोई problem ना है, लेकिन आप कह सकते हैं कि यह जो move है, वो कही comments में जरूर बताना, और जाने से पहले एक interesting question, क्या बता सकते हैं, which among the following comes under the fiscal policy for regulating the economy, ठीक है, कौन-कौन सी इन में से चीज़ें fiscal policy के अंदर आती है, options बहुत ध्यान से करना, यह जो नया pattern है, option वाला, only one of the above two, तो यह आपको बताना, इसका right answer आप सबको पता है, मेरे Instagram पर तो मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की त्यारी कर रहे हैं, कोई भी बैठ चाहते हैं, you can just use this code, ankit-live ताकि आपको maximum discount मिल जाए, I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा, मिलता आप से next time, till then thank you very much, see you soon.